MIY12 का अन्दर port roam आ चुका है Redmi K4 device के लिए जिसे फिलाल में कुछ टाइम से योज कर रहा हूँ तो इस वीडियो में आपको complete details देने वालों इस रों से regarding क्या कुछ नया देखनी को मिल जाता है और साथ से साथ आप इसमें क्या क्या चेंज कर सकते हो Hello everyone I am MK and you are watching Tech Office और इस वीडियो हम बात करने वाले MIY12 के 20.5.7 के बीड़ा अपडेट के बारे में जो के एक port room है और यहां का आपको all aspects में देखने को मिल जाता है device का नेम जो के Redmi 4X यानी कोटनेम सेंट वर नहीं है मुए पर Android 9 का सपोर्ट मिलता है लेकिन आपसे के लिए बहुत बड़ी good news है कि जल्द ही आपको Android 10 के उपर MIY12 देखने को मिलने वाला है क्योंकि यह बूट हो गया है बस थोड़े वो काम और बाकी है लेकिन please don't spam guys क्योंकि यहां पर साथा टाइ के लिए कि 2025 का देखने को मिलता है और यहां पर आप देखने को मिलता है यहां पर डिफरेंट करने को मिलता है बट मैंने light phonics यूज किया है कि यह काफी अच्छा performance दे रहा है और साचा बैट योगा भी काफी अच्छा दे रहा है तो साथा लिंक में आपको डिस्क्रीशन म और timing format, slide panel, shortcut वगरा मिलते हैं वहें पर display के अंदर आपको dark mode के अंतर normal dark mode देखने को मिलता है क्योंकि जो individual dark mode वगरा है global support का वो आपको सीब और सीब देखने को मिलता है Android 10 के उपर तो यह साथ जल्दी हमें देखने को मिल दाएगा जब Android 10 आएगा यहां पर वही सारे options को मिल सकते हो, Samsung भाई अपना एड कर रहा है कि हमने डिलिवरी शुरू कर दी है तो ख़िद लो मेना Samsung का 10 light आप ख़िदना चाहते हो ख़िद सकते हो ठीक है यहां पर आपको switch control देखने को मिल जाता है center का जो कि आप left to right, right to left है जो change कर सकते हो इस button का use करते हुए कुछ इस तरीके स होगे आपको battery percentage गएर का option देखने को मिलता है जो कि आप easily change कर सकते हो, होगे आपको notification देखने को मिलता है, home screen में वही सारी चीजे है जिनमें को कोई भी changement देखने को नहीं मिलता है और यह perfectly काम करता है, by default अगर camera के बात करे तो आपको 1080p तक का 60fps का record support देखने को मिल जाता है आप 1080p 60fps तके जो suit कर सकते हो, अगर आप करना चाहते हो, तो बाकिया दर चीजे आपको working मिलता है, portrait का support by default camera में नहीं मिलता है, जो आपको gcam यूज करना होगा, अगर आप portrait क्लिक करना चाहते हो, तो by default आपको Google Go का map है, Google Map, वो Go का lighter version यहापे दिया गया है, वोगे बाइड आपको यहापे दिखाऊं, तो आपको यहापे दिखाऊं, तो आपको यहापे दिखने को मिलता है YouTube का support, जहाँ पर आप अपने एकाउंट को login करके YouTube को वीडियो को background में run कर सकते हो, तो यह आपको plus point दिखने को मिल जाता है, वोगे पर सारे common option आपको दिखने को मिलता है, और यहापे आपने control center के और आते हैं, तो आपको यहापे दिखने को मिलता है, लेकिन छोड़ा सा old build है, जिसके आपको यहापे एक scanner का नया option दिखने को नहीं मिलता है, जो के latest build के अंदर हमें डिखाया गया है, वोगे पर by default आपको जो calculator दिखने को मिलता है, screen recorder मिलता है, अ जाकि जब मैं वीडियो दूँ, आपको जो notification मिल सके और आप उसे जो watch करते benefits ले पाओ, यहापे आपको FM कोई भी देखने को नहीं मिलता है, प्लेश्टर बाइडिफोल्ट मिलता है, आपका camera बाइडिफोल्ट मिल जाता है Gcam का, बट आप डिफरेंट दिखने को जो आएगा, यानि अगर आप इस रूम को यूज करने वाले हो, तो मैं यहीं सजेस्ट करोगा कि भाई आप बैंकिंग आप यूज ना करो, तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन आप ट्राइक करना चाहते हो, आपको लिए कंपसरी है, तो मैं इसका एक recording छोटा साइजर टेल टाइमिंग वगर आप यह जो सेट कर सकते हो, इनमें कोई भी इसूज नहीं आता है, यहाप जो keyboard यूज किया गया है, वो आपको Sony Xperia वाला देहनी को मिल जाता है, जो कि अच्छा है, Game Turbo लेटिस्ट मिल जाता है, और सासे आपको वीडियो टूल बॉक्स भी देहनी को मिलत लेकिन वहें पर banking app से लिगाटिंग आपको प्रॉलम देहनी को मिल जाता है, और fingerprint टो वर्किंग है, लेकिन face unlock भी आपको प्रॉलम क्रेट करता है, तो यह दो तिन प्रॉलम को अगर आप इंग्नोर कर देते हो, तो आप इसे जो काफी अच्छी खासे बैटिव बैक आप औ कर दो, मैं भी फिलाले जो orange box से उच कर रहा हूं, तो आपको यह different recovery है, जो यहाँ पर यूच कर सकते हो, कोई फर्क नहीं परने वाला है, तो जैसे आप complete wipe कर लेते हो, इसके बार install के बटन पर जाना है, और अपने फाइलों को ब्राउच करना है, जहाँ भी आपने फाइलो आपको और यहाँ पर कुछ पैसे प्राइट किये गए है, तो आपको जो वन वाई वरन करके सारे पैसे को flash करना है, तो part 1, add पर क्लिक करके part 2, add पर क्लिक करके आपको part 3 को select करना है, और swipe कर देना है, यहाँ पर यह जो तीन पैसे दिये गए, इसी के बज़ाए से बहुत सा अगर आप यूज करना चाहते हो और करते हो तो अदरवाइज बाकर दर इस्टार स्टेप फॉलो करने की जिबरत नहीं है, और आपको अच्छा सा बैटे का अपर हों चाहिए, ती रह करनेल जो की light phonics का है, इसे आपको select करके और flash कर देना है, ताकि आपको अच्छी चीज देखने को मिल सके, तो यहाँ पर इसके complete flash हो जाने के बाद, बस आपको जो 5-10 minutes का wait करना है, reboot करने के बाद, आपको phone on हो जाएगा, आप setup करके complete लिए जो use कर पाऊगे, तो आई उसो guys कि मैंने complete detail दे दिया है, आप से भी कोई स्रूम के बारे में, तो वीडियो पसंद आए जरू करें, और कोई questions पर करें, आप जो पोच सकते हो, telegram group पे, और guys, आप से एक ही request रहेगा, कि भाई, spam ना करें कि क्यो कब आ रहे है, क्यो कब आ रहे है, बस अभी boot हुआ है, उसमें बहुत कुछ करना बाकी है, तो maybe one month का time लग सकता है, फिर maybe two-three days के अंदर भी आ सकता है but notes your, लेकिन जैसे ही आता है ना, सबसे पहले वीडियो में आपको provide करूँगा, तो बस उसके लिए stay tune करना कि कब MIUI 12 in RedQ के उपर आता है, so bye bye